कोई इंसान सत्ता पाने के लिए कोई पार्टी किस स्तर तक की ईमानदारी दिखाएगी और जब रियलिटी निकल कर आती है तो ऐसा समझ में आता है, ऐसा दिखाई देता है कि जैसे शायद इनसे ज़्यादा भ्रष्टाचारी कोई पार्टी है ही नहीं।
हम्म।
मतलब वो तो दिन रात सिर्फ और सिर्फ ईमानदारी और पता नहीं क्या क्या बातें करते थे, लेकिन आज चीज़ें जिस तरीके से देश के सामने निकल कर आ रही हैं, दिल्ली के लोग भी अब इस बात को सोचकर ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं कि ये किसको हमने चुन लिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
arvindkejriwal से बेहतर झूठ बोलने वाला या झूठा मुझे लगता है शायद इस धरती पर कभी पहले पैदा हुआ हो या भविष्य में हो, उसका एग्जाम्पल है।
हम्म।
sanjay singh जेल में है, Manish Sisodia जेल में है, संजय सिंह तो रिमांड पर है, सत्येंद्र जैन जेल में है।
हाँ। बिल्कुल।
कि उस आदमी के सामने कोई भी रात को नींद में भी सोते हुए कैमरा लेकर पहुंच जाए तो आंखें खोलने से पहले अपने आप को कट्टर ईमानदार ज़रूर बताता है। ऐसा कौन कर सकता है? मतलब इससे बेहतर झूठ कौन बोल सकता है?
हम्म।
अरे जब लालू प्रसाद यादव गिरफ्तार हुए थे या फिर उन पर केसेस चले थे तो क्या उनके घर में से चारा निकला था क्या लॉकर में से? कमाल बात हो गई। तो इनके लॉकर में रखने के लिए इनको अब मतलब ऐसा तो नहीं है कि कोई भी जो चोर है और भी चोरों चोरों के जो बॉसेज हैं वो तो बिल्कुल अपने घर में कुछ ऐसी चीज़ नहीं रखेंगे, लेकिन चाहे वो डिजिटल एविडेंसेस हों, चाहे कुछ डॉक्यूमेंटेशंस हों, चाहे कोई भी चीज़ हो, वो तमाम चीज़ें जो हैं ED को, सीबीआई को उस फॉर्म में मिली है। बावजूद उसके तभी तो कोर्ट उनको बेल देने को तैयार नहीं है। अगर आम आदमी की छवि दिखाकर देश को एक आदमी इतना चूना लगा सकता है, इस स्तर तक का भ्रष्ट बेईमान हो सकता है, वो जनता ने पहली बार देख लिया। और मुझे लगता है आने वाले समय में इस तरह का कोई भी व्यक्ति अगर राजनीति में होगा तो जनता बहुत जांच परख कर उस पर विश्वास करेगी और शायद ही कर पाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। एक बहुत बड़ी खबर aam aadmi party के जो राज्यसभा सांसद है sanjay singh से जुड़ी हुई सामने आ रही है। देखिए, rouse avenue court में आज उनकी पेशी हुई। ED ने पांच दिनों की और रिमांड मांगी, कोर्ट ने इनकार कर दिया, लेकिन कोर्ट ने एक बहुत बड़ा यहां पर तमाचा दे दिया है sanjay singh को। मैं तमाचा इसलिए कह रही हूं, देखिए सुनिए क्या हुआ। sanjay singh आज जब कोर्ट में पेश हो रहे थे तो उन्होंने पीएम Modi पर जमकर हमला बोला, जितना कुछ बोलना था बोला। कहा कि पीएम Modi बच्चों का खेल खेल रहे हैं, पीएम Modi के साथ सारे भ्रष्टाचारी हैं, मैं ईमानदार हूं और मुझे यातनाएं दी जा रही है। ED ने रिमांड क्यों मांगी तो सुन लीजिए। ED ने कहा जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, इनके पुराने फोन नहीं मिल रहे हैं, डेटाज नहीं मिल रहा है और चार करोड़ रिश्वत की मांग sanjay singh ने की थी केवल लाइसेंस को पास करने के लिए। तो ये sanjay singh के द्वारा किया जा रहा है और इसी वजह से शायद ED अभी रिमांड मांग रही है। देखने वाली बात होगी आगे क्या होता है, लेकिन चलिए पहले बात कर लेते हैं आखिर क्यों sanjay singh ये खेल खेल रहे हैं और क्या aam aadmi party फंस गई है। मौजूद है हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक हैं शिवम त्यागी। बहुत स्वागत सबसे पहले आपका शिवम जी।
Thank you.
Shivam जी, ये बताइए, ED remand लगातार कह रही है कि बढ़ा दीजिए। rouse avenue court ने एक और बात कही कि मीडिया से अब sanjay singh मुखातिब नहीं होंगे, सुरक्षा कर्मियों को दिक्कत होती है और आज पीएम Modi पर हमला बोला, चार करोड़ की रिश्वत मांगी, हालांकि वो पेमेंट नहीं हुआ। ED ने कहा पेमेंट नहीं हुआ है लेकिन वो सबूत हमारे पास है। ED ने एक और बात कही है, एक बहुत बड़े बिजनेसमैन के आरोप है sanjay singh के ऊपर, वो हम जल्द कोर्ट में पेश करने वाले हैं। तो ये rouse avenue court ने एक और झटका दे दिया है। sanjay singh तेरह अक्टूबर के लिए चले गए ED के रिमांड पर। क्या कहेंगे, पूरी कहानी आप किस नजर से देख रहे हैं और क्या आपको लगता है कि जांच की आंच केजरीवाल तक जाने वाली है?
देखिए, पहले तो मैं यही कहूँगा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि ED जो है रिमांड में पूरी खातिरदारी उनकी कर रही होगी, कोई कमी उसमें नहीं होगी, किसी तरह की कोई दिक्कत परेशानी उनको नहीं रह रही होगी और जब रिमांड से निकलेंगे तो पूरी तरीके से संतुष्ट होकर निकलेंगे। लेकिन ये है बड़ा अपने आप में एक आयरनी है, इस देश के लिए क्लासिक केस है कि कोई इंसान सत्ता पाने के लिए कोई पार्टी किस स्तर तक की ईमानदारी दिखाएगी और जब रियलिटी निकल कर आती है तो ऐसा समझ में आता है, ऐसा दिखाई देता है कि जैसे शायद इनसे ज़्यादा भ्रष्टाचारी कोई पार्टी है ही नहीं।
हम्म।
शायद पहली बार ऐसा होगा हिंदुस्तान के इतिहास में कि किसी पार्टी पर यह केस चलाया जाएगा कि वो पार्टी भ्रष्टाचारी है।
बिल्कुल।
और उनका अगर आधार हम देखें, उनका अगर पूरा ट्रैक रिकॉर्ड हम देखें तो आप देखेंगे कि मतलब वो तो दिन रात सिर्फ और सिर्फ ईमानदारी और पता नहीं क्या-क्या बातें करते थे, लेकिन आज चीज़ें जिस तरीके से देश के सामने निकल कर आ रही हैं, दिल्ली के लोग भी अब इस बात को सोचकर ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं कि ये किसको हमने चुन लिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन विषय सिर्फ ये है कि आज हालात इतने ख़राब हैं, एक तो एक तो इन लोगों का झूठ बोलने में कोई कंपैरिजन है नहीं। arvindkejriwal से बेहतर झूठ बोलने वाला या झूठा मुझे लगता है शायद इस धरती पर कभी पहले पैदा हुआ हो या भविष्य में हो, उसका एग्जाम्पल है। sanjay singh जेल में है, Manish Sisodia जेल में है, संजय सिंह तो रिमांड पर है, सत्येंद्र जैन जेल में है, ठीक है, और इसके अलावा तमाम केसेस चल रहे हैं।
हाँ। बिल्कुल।
arvindkejriwal को बार बार इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया जा रहा है, एक बार ऑलरेडी वो ऑलरेडी होके आ चुके हैं, और बावजूद उसके उस आदमी के सामने कोई भी रात को नींद में भी सोते हुए कैमरा लेकर पहुंच जाए तो आंखें खोलने से पहले अपने आप को कट्टर ईमानदार ज़रूर बताता है। ऐसा कौन कर सकता है? मतलब इससे बेहतर झूठ कौन बोल सकता है?
हम्म।
लोगों के बीच में आते हैं तो किसी एक सवाल का जवाब देते नहीं, बस एक ही चीज़ कहते हैं कि भाई BJP जो है प्रोपेगेंडा कर रही है, बदले की राजनीति कर रही है, घोटाला हुआ, कहाँ है घोटाला, कहाँ है पैसे? अरे कमाल बात हो गई, कमाल है, कहाँ है पैसे?
हम्म, नहीं है, एक भी पैसा नहीं है। हम्म। हम्म।
अरे जब लालू प्रसाद यादव गिरफ्तार हुए थे या फिर उन पर केसेस चले थे तो क्या उनके घर में से चारा निकला था क्या लॉकर में से?
हम्म।
कमाल बात हो गई।
हम्म।
तो इनके लॉकर में रखने के लिए इनको अब मतलब ऐसा तो नहीं है कि कोई भी जो चोर है और भी चोरों चोरों के जो बॉसेज हैं वो तो बिल्कुल अपने घर में कुछ ऐसी चीज़ नहीं रखेंगे, लेकिन चाहे वो डिजिटल एविडेंसेस हों, चाहे कुछ डॉक्यूमेंटेशंस हों, चाहे कोई भी चीज़ हो, वो तमाम चीज़ें जो हैं ED को, सीबीआई को उस फॉर्म में मिली है। बावजूद उसके तभी तो कोर्ट उनको बेल देने को तैयार नहीं है।
हम्म।
आज अगर नौ महीने के आसपास जो है हो गए हैं Manish Sisodia को आठ महीने उनको बेल नहीं मिल रही है, तो जाहिर है कोर्ट में जाकर ऐसा तो है नहीं कि जब ED से कोर्ट पूछता होगा कि बताइए कि इनको बोल बेल क्यों ना दे दे, तो ED ये कहती होगी कि नहीं नहीं ये Modi जी के खिलाफ बोलते हैं इसलिए इनको बेल मत दीजिए।
जी बिल्कुल। हम्म।
ये कैसी बेवकूफ़ी भरी बात है।
हम्म।
बेल आपको इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि हाई कोर्ट ने बेल को रिजेक्ट करते हुए अपने ऑर्डर में कहा था कि at first sight, at prima facie it seems that Manish Sisodia is the chief architect of this liquor scam.
yes. Hmm.
That means कि वो आदमी जो है Liquor Scam में, इस शराब घोटाले में चीफ आर्किटेक्ट है जिसने वो पूरा घोटाला डिज़ाइन किया।
डिजाइन किया, बिल्कुल।
अगर हम बात करें यहाँ पर सत्येंद्र जैन की, तो उसके घर से करीब ढाई तीन किलो सोना और कुछ करोड़ रुपए भी मिले थे, मनी लॉन्ड्रिंग के एविडेंसेस मिले थे।
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
वो आज भी अपने हेल्थ का हवाला देकर सिर्फ जो है बाहर है, वो हॉस्पिटल में है।
हम्म।
अगर Manish Sisodia की भी मैं बात करूँ, अगर कोई ईमानदार है तो जैसे ही उसके ऊपर कोई केस होगा वो क्या करेगा, वो कोर्ट जाएगा, जाकर कोर्ट को सबूत दिखाएगा कि मैं ईमानदार हूँ, एटलीस्ट बेल तो मिल ही जाएगी।
हम्म।
Manish Sisodia पिछले सात आठ महीने में दो बार कोर्ट में गए हैं बेल लेने और दोनों बार उनका हवाला जो रिजेक्ट हुआ है, बेल में उन्होंने बस एक ही चीज़ का हवाला दिया और वो ये था कि मेरी पत्नी की तबीयत ख़राब है।
रिजेक्ट हो गया। बिल्कुल बिल्कुल।
अगर आप ईमानदार हैं तो पत्नी की तबीयत ख़राब मत बताओ भाई, अपनी ईमानदारी के सबूत दिखाओ।
हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। इंपॉर्टेंट इशू ये है यहाँ पर aam aadmi party के साथ में कि घोटाला बहुत बड़ा कर गए, जिस तरीके से राजनीति में इनकी पैराशूट एंट्री हुई, इनको लगा कि हम जो चाहें कर लेंगे।
हम्म।
सीबीआई चाहे वो शीश महल का मामला हो, वो साठ करोड़ का महल बनाकर बैठ गए, इनको लगा कि इसको कहाँ पता चलने वाला है, कौन पत्रकार देखेगा या किसको अंदाज़ा हो जाएगा, उसकी भी पोल खुल गई, उस पर भी सीबीआई जाँच है।
हम्म।
स्कूल में जो क्लासरूम्स बनाए उस घोटाले में भी उन पर जाँच है। इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग में इन पर जाँच है, Liquor Scam में इन पर जाँच है। कौन सी ऐसी जगह है?
हम्म।
मुझे तो ऐसा लग रहा है आने वाले समय में जो है कि हिंदुस्तान में अगर टॉप टेन नेताओं के लिस्ट बनाने लगेंगे तो जैसे वो arvindkejriwal वो पेपर हिलाते हुए घूमते थे पूरे देश में, दस में से दस नेता aam aadmi party के ही भ्रष्टाचारी निकलेंगे।
हम्म।
देश के लिए एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण विषय है, लेकिन इतना तय है कि अब ये सारे जेल जाएंगे। जो इनका मास्टर है, वो मास्टर जो अभी बाहर घूम रहा है और जो बार बार हंसकर लोगों को झूठ बोलता है, बरगलाता है, अपने आप को कट्टर ईमानदार बताता है, उसके लिए भी जेल ज़्यादा दूर है नहीं।
मैं आपसे यही पूछने वाली थी। देखिए, आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा, केजरीवाल से जब भी सवाल पूछे जाते हैं तो बहुत विनम्रता से मुस्कुराते हुए कहते हैं क्या मिला, कुछ नहीं मिला, मैं बहुत ईमानदार हूं, इसलिए पीएम Modi पीछे पड़े। अब ये मैं आपसे जानना चाहूंगी, देखिए अगर बात की जाए लेफ्ट हैंड राइट हैंड इनके सब अंदर हैं। sanjay singh बहुत बड़ा नाम था, Manish Sisodia के बाद पूरा पूरी कार्यशैली aam aadmi party की यही संभाल रहे थे। sanjay singh के अंदर जाने के बाद कितना बड़ा झटका, और ये भी बताइए अब हर जगह चुनाव का ऐलान केजरीवाल ने कर दिया, राजस्थान में अकेले लड़ेंगे, छत्तीसगढ़ में अकेले लड़ेंगे पूरी जान के साथ, तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि चुनाव के मद्देनजर केजरीवाल की भी मुश्किलें बढ़ेंगी? जो आपने कहा मास्टरमाइंड बाहर घूम रहा है, तो क्या आपको लगता है केजरीवाल मास्टरमाइंड हैं, लेकिन अब एक भी डिपार्टमेंट इनके पास नहीं है, इसी वजह से बचे हुए?
देखिए, उत्तर प्रदेश में एक कहावत होती है कि नंग बड़े नारायण से, भगवान से बड़ा होता है आदमी जो बेशर्म हो चुका होता है।
हम्म।
अब उस आदमी से तुम कुछ भी कहते रहो, उसको उसके ऊपर इतना घड़ो पानी पड़ चुका है कि उसने बस यही लाइन रिपीट करते रहनी है कि जी Modi जी फंसा रहे हैं।
हाँ।
कोर्ट में जाकर जवाब नहीं देना है, कोर्ट बोलता है कि तुम चीफ आर्किटेक्ट हो, जवाब नहीं देना है, Liquor Scam में आप बेल नहीं दे रहे हो, ले पा रहे हो, जवाब नहीं देना हो, शिक्षक भर्ती घोटाले में मामला चल रहा है उस पर जवाब नहीं दे रहे हो, शीश महल पर कोई एक सवाल ना तो उनसे पूछा जाता है, ना उनसे कोई पूछ पाता है और ना वो जवाब देते हैं, अभी तक उस पर कोई जवाब नहीं दिया है।
शिक्षक भर्ती घोटाला, जी, उसमें भी सीबीआई, बिल्कुल ठीक है,
कुछ लोगों ने कहा कि भाई ठीक है, अगर शीश महल में घोटाला नहीं हुआ और घर इतना ही नॉर्मल है तो एक बार जरा कुछ पत्रकारों को अंदर भेज दो। अंदर नहीं जाने किसी एक चीज़ पर aam aadmi party के प्रवक्ता से डिबेट में या डिबेट से बाहर, नेता से डिबेट में या डिबेट से बाहर, कोई एक सवाल का जवाब सीधा आपको नहीं मिलेगा। दुनिया भर का ड्रामा, दुनिया भर का झूठ, दुनिया भर का चिल्लाना, हंगामा करना, देश के प्रधानमंत्री को गाली देना, बस उतना ही वो करते हैं और उससे अल्टीमेटली क्या रिजॉल्व होता है, कुछ नहीं, जनता अपने आप ही समझने लग जाती है।
हम्म, ठीक है,
भाई मुझसे अगर आप कोई सवाल पूछोगे और मैं उसका सीधा जवाब ना देके सिर्फ आपको घुमाता भर रहूँगा, तो बेशक आप सवाल कुछ और पूछे, मैं जवाब देकर इंटरव्यू तो पूरा कर लेंगे, लेकिन जब आपके जो लोग हैं, आपके जो देखने वाले हैं, आपके जो व्यूअर्स हैं, उस इंटरव्यू को देखेंगे तो उनको साफ समझ में आ जाएगा कि घुमा रहा है, डिरेल कर रहा है, जवाब जानबूझकर नहीं दे रहा है। यही हाल इनके साथ होने वाला है। लेकिन ये क्लासिक केस तो है।
ठीक है।
इस देश में अपने मुंह पर ईमानदारी रखकर, शर्ट के बटन उल्टे लगाकर, पाँच रुपए का पेन लगाकर, जहां सारी दुनिया में जो है आपकी तस्वीरें जानी होती है, उस दौरान ढंग के एक जूते ना पहनकर, सैंडल पहनकर, आम आदमी की छवि दिखाकर देश को एक आदमी इतना चूना लगा सकता है, इस स्तर तक का भ्रष्ट बेईमान हो सकता है, वो जनता ने पहली बार देख लिया।
हाँ।
और मुझे लगता है आने वाले समय में इस तरह का कोई भी व्यक्ति अगर राजनीति में होगा तो जनता बहुत जांच परख कर उस पर विश्वास करेगी और शायद ही कर पाए।
ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इस डिबेट से जुड़ने के लिए। और देखिए ये थे शिवम त्यागी, इनका कहना है कि कहीं ना कहीं केजरीवाल जो बताकर राजनीति में आए थे, कट्टर ईमानदार और सबके लिए फाइल लेकर घूमते थे। अभी भी मुझे याद है इनकी कई ऐसी वीडियोस भारतीय जनता पार्टी ने उजागर किया है कि ये जब आए थे राजनीति में, शीला दीक्षित, शरद पवार, सबके पास इनके पास स्विस बैंक के अकाउंट नंबर थे, जिनमें उन्होंने बताया कि सब भ्रष्टाचारी हैं। और फिलहाल इनके तीन बड़े टॉप लीडर्स जेल में हैं। और sanjay singh की बात करें तो अभी ED की रिमांड में है, लेकिन देखिए इनका भी मामला फंसता जा रहा है। बाहर निकलने का अभी कहीं ना कहीं ऐसे राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि बाहर अभी निकलने में दिक्कत होगी, ये सबूत के आधार पर जो है वो जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया आपका। और आप सबकी जो भी राय हो, क्या आपको भी लगता है अब इस पर केजरीवाल के ऊपर जांच की आंच आएगी, जरूर कमेंट में बताएं। बहुत शुक्रिया।